samsung का entry level smartphone Galaxy J2 Core। वैसे ये स्मार्टफोन 17 लास्ट में लॉन्च हुआ था और अभी कई सारे फीचर्स को ऐड करके नाम सेम है और हिंदुस्तान में फिर लॉन्च कर दिया है। बस गैलेक्सी के आगे 2020 लगा दिया है, यानी कि galaxy J2 core 2020। अब एंट्री लेवल स्मार्टफोन है तो छह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में आ जाता है और कलर ऑप्शंस इसके हमें तीन देखने को मिल जाते हैं, एक तो ब्लैक, ब्लू और गोल्ड। वैसे तीनों काफ़ी पुराने और काफ़ी ज़्यादा बिकने वाले कलर्स हैं। ओवरऑल कहानी की बात करें तो स्मार्टफोन में 5 इंचेस की T F T L C D screen मिलती है जो कि five four zero into nine six zero pixels screen resolution के साथ में आती है। कैमरा इसका वही है, पुराना वाला है, 8 मेगापिक्सल का इसके रियर पैनल पर, जहां पर F by two point two aperture देखने को मिल जाता है। बैक पैनल पर एक एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाती है। ऑटो फोकस, डिजिटल जूम जैसे काफ़ी सारे कैमरा फीचर्स इसमें दिए गए हैं और इसके रियर कैमरा से फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 फ्रेम्स पर सेकेंड पर। स्मार्टफोन में सेल्फी लेने के लिए 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है जो कि same F by two point two aperture के साथ में आता है। ऑटो फोकस, फ्लैश या ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन जैसा कोई भी इसके फ्रंट कैमरा में फीचर देखने को नहीं मिलता है। और परफॉर्मेंस की बात करें तो स्मार्टफोन 1.4 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पर काम करने वाला quad core Samsung Exynos 7570 chipset के साथ में आता है। तो हल्का फुल्का गेमिंग वगैरह कर सकते हो जो गेम के लाइट वर्जन्स होते हैं उन्हें इंस्टॉल करने के बाद में। बाकी smartphone Android Go edition based operating system पर काम करता है, तो गो प्लेटफॉर्म पर काम करता है, तो सीधी सी बात है। वैसे रेडमी गो स्मार्टफोन भी है जो पाँच हज़ार रुपये के लमसम में आता है और अप्रॉक्स सेम फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और इस स्मार्टफोन में हमें छब्बीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है, जो कि कंपनी के हिसाब से ऐसा कहना है कि 12 घंटे तक आप यूट्यूब पर वीडियोस देख सकते हैं और 18 घंटे तक बातचीत कर सकते हैं स्मार्टफोन को एक बार चार्ज करने के बाद में। अदर कनेक्टिविटी फीचर्स की बात करें तो वाईफाई, ब्लूटूथ, VoLTE, three point five M audio jack, U S B type C और प्रॉक्सिमिटी और एसेलेरोमीटर सेंसर्स इसमें हमें देखने को मिल जाते हैं। लेकिन सुरक्षा की बात करें तो स्मार्टफोन में हमें फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया है और एक जी बी रैम है, सोलह जी बी इंटरनल स्टोरेज है, दो सौ छप्पन जी बी तक आप एक्सपेंड कर सकते हैं माइक्रो एस डी कार्ड की हेल्प से। बाकी यार एंट्री लेवल स्मार्टफोन है, छः हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये की कीमत में आता है, तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए फीचर्स ठीक ठाक हैं। बाकी यहाँ हिंदुस्तान में काफ़ी बिकता है ये स्मार्टफोन और लॉकडाउन के बाद पता चलेगा कि स्मार्टफोन हिंदुस्तान में सेल के लिए कब उपलब्ध कराया जाएगा। वैसे आपकी क्या राय है इस स्मार्टफोन को लेकर, कमेंट करके बताओ यार। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सवाल या सजेशन है तो जरूर दर्शाएं अपनी इच्छा को कमेंट सेक्शन में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद VERY MUCH.